नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ सोनी जैश्वाल राजधानी पटना में आज पुलिस ने चलाया वाहनों की चेकिन अभियान बताते कि राजधानी पटना के ट्रैफिक पुलिस ने क्रोना संकर्मन के खत्रे को देखते हुए और लॉगडाउन के नियमों का पालन कराने है तू बेवज़ा मोटर वाहन से गूम रहे लोगों को पकर कर चलान काटा है इस तर्मियान पुलिस ने सकते दिखाते हुए वाहनों की संगनन चेकिन की है वही बतादे की पटना मेडिकल कॉलेज होस्पिटल में रेब मामले को लेकर राज़ी महिला आयोग की अध्यपसा दिलमनी मिस्रा ने पीम सियक्चे अधिक चक को पत्र लिख कर इस मामले में किये गए करवाई का जबाब मांगी है स्रीमती दिलमनी मिस्रा ने इस बाबत क्या कहीं आईए उसे सुनते हैं सुम लोग डर रहा है किसी से बोल नहीं रहा है किसी के पाँजा नहीं रहा है आई हालत में नाइट गाट यह सा गलत किया है उसको तो कड़ी से कड़ी सजा होना भी चाहिए हमने धिछा को लेटर भेजा है कि वहाँ पर CCTV कामरा है कि नहीं महिलावाट में महिला पुलिस कर्मी है कि नहीं नर्स है कि नहीं इसको जाच करके हमको जल्द से जल्द रिपोर्ट किजिए कि क्या हो रहा है समझ में नहीं उधरबाड में लॉकडाउन के उलंगन कर रहे हैं दुकंदारों पर बाड के परखण पिकास पदधिकारी ने त्वरित करवाई करते हुए कई दुकानों को सील कर दिया है बता दे कि बाड के बिडियो अमरेंद्र कुमार ने इस संदर में बताया कि बाड में करूना संकर्मित मरीजों के मिलने के कारण परखंड परसासर ने अपने दलवल के साथ बजार में दुकांदारों के बीच गई जो दुकान, तार, लॉकडाउन और सोसल डिस्टेंस का पालन नहीं कर रहे हैं उन्हें सक्ति बरत्ते हुए सील कर दिया गया है उधर बात करें तो बैसाली जिले की रुस्तंपूर के निवासी एक महिला रीता देवी को जाल साजी करने के आरोप में पुलिस ने ग्रफतार किया है और उसे जिल भी भेज दिया है यह महिला स्वें सहायता समूख चलाती थी बता दे की लगभग एक लाख रुपए की जाल साजी का मामला बताई गई है तो ऐसे ही खबरों लेकर मैं आती रहूंगी नमस्कार